सरकारी नौकरी करना चाहिए या प्राइवेट नौकरी करना चाहिए और आप क्या चुनेंगे सरकारी या प्राइवेट आजकल की युवाओं के लिए ये एक बहुत बरा प्रस्ण है कि उनको सरकारी नौकरी के तरफ ध्यान देना चाहिए या प्राइवेट नौकरी कर लेनी चाहिए वैसे अधिकतर युवा सरकारी नौकरी की अप एक्छा रखते हैं लेकिन सरकारी नौकरी के लिए आजकल competition इतना बढ़ गया है कि बहुत कम लोग का chain हो पाता है यूबाओं के लिए सबसे बरी समस्य ये भी है कि वो अच्छे से अच्छे डिगरी पाकर भी उनको अच्छी से जौब नहीं लग पाती और उनका रुजहान सरकारी नौकरी के तरफ हो जाता है और जहां तक बात की जाये जो students arts लेते हैं, commerce लेते हैं इन लोग को तो ज़्यादा सोचने के जरुरती नहीं होती क्योंकि ये अधिकतर सरकारी जौब के ही तरयारी करते हैं और science के students जो अच्छे अच्छे डिग्री प्रप्त करते हैं, वो लोग भी आगे चलकर सरकारी जौब के तरफ रुजहान उनका बढ़ जाता है आज मैं आपके सामने कुछ ऐसे points रखने जा रहा हूँ, जिससे जानकर आपको ये पता चल पाएगा कि सरकारी नौखरी बहतर है या private नौखरी करना बहतर है ये है ग्यान की बात यूटूब जाएं तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, सरकारी जौब करने के क्या फायदे है और लोग सरकारी जौब करना क्यूं पसंद करते है सबसे पहला, सरकारी जौब करने का सबसे बरा फायदा यह है किसमें आपका जौब सिक्योर होता है, आपको कोई निकाल नहीं सकता एक वार आप ये जॉब जॉइन कर लिए तो आपकी बुड़ी जिंदगी आपको कोई निकाल नहीं सकता यही सबसे बड़ी बज़य है जिसके कारण भारत की उबा सरकारी नौकरी करना पसंद करते हैं दूसरा है सरकारी जॉब में सेलरी भी बहुत अच्छा खासा मिलता है तीसरा है समय समय पे प्रमोशन होते रहता है सरकारी जॉब में आपको प्रमोशन मिलता रहता है जिससे आपकी आयब बढ़ती रहती है जबकि private में सब आपके boss पे निर्वर करता है जितने समय तक आप सरकारी नौकरी करते हैं उतना ही आपका promotion हो जाता है और इसके अलावा आपको कई सरकारी सुविधाओं का भिला मिलता है जैसे quarter की सुविधा हुआ, medical की सुविधा हुआ, housing loan, बच्चों की पढ़ाई जैसे सुविधाओं मिलती है चौथा फैदा है working hour काफी कम होता है सरकारी जौब आपको 9-5 का जौब भी बोल सकते है छुटियां भी काफी मिलती है सरकारी तो ये सारे फैदे हैं सरकारी जौब करने के और अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ, private जौब करने के क्या फैदे हो उसके क्या नुकसान है तो सबसे पहला मैं बताता हूँ कि अगर आप अच्छे private company में जौब कर रहे हैं तो आपको काफी अच्छी सुवधाई मिल जाती है, ऐसी अच्छी सुवधाई आपको सरकारी जौब में भी नहीं मिल सकती भारत में कई private company ऐसी हैं जो अपने employee को इतना ज़्यादा facilities देती हैं जितना government भी नहीं देती होगी, जैसे खाना फिरी में मिलना, insurance होना, नियमित रूप से health check-up होना तथा अन्य सुवधाई दूसरा है आप private job को switch करके अपने salary अच्छी खासी बढ़ा सकते हैं कम समय में इतनी जल्दी सरकारी job में भी आपकी salary नहीं बढ़ सकते प्राइबेट नौकरी का ये फायदा है कि आप हमेशा अच्छी आमतनी की चाह में जब चहें company बदल सकते हैं और आप पर कोई पावंदी नहीं होती जीवन के आप किसी भी मोर पर हो अगर आप में काविलियत हो तो आप दूसरे company में ज्वाइन करके आप salary अच्छा खासा इजाफा कर सकते हैं तीसरा फायदा आपको विदेश में काम करने का भी मौका मिल सकता है जबकि government job में बस आपको एक office में पूरी जिंद्री गुजार देनी होगी आजकल भारत में कई सारे ऐसी private company हैं जिनकी ब्रांच विदेशों में खुल गई हैं और वो अपने employees को विदेश में भेशती हैं चौता फायदा है आप अपनी खुद की company खोल सकते हैं private sector में नौकरी करने का ये फायदा ये है कि कुछ बर्स का अनुभव लेकर आप खुद की company सुरू कर सकते हैं और खुद company का मालिक बन सकते हैं और आप अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं government job बाले बहुत कमी ऐसे लोग होते हैं जो अपनी company खोल पाते हैं private job करने के कुछ नुकसान है वो मैं आपको बता देता हूँ private job में आपको job security नहीं होती है काम करने का pressure बहुत ज़्यादा होता है कहीं कहीं environment अच्छा नहीं मिलता है कहीं कहीं आपका boss भी अच्छा नहीं मिलता है जिसके कारण आप tension और तनाम में जा सकते हैं लेकिन यह सारी समस्या हैं आपको सरकारी job में मिल सकती है वहाँ भी आपको environment अच्छा नहीं मिल सकता है वहाँ भी आपका जो आपसे बरे अधिकारी अच्छा नहीं मिल सकते है तो यह problem दोनों जगह है तो मैंने आपको बताया कि सरकारी नोकरी करने के क्या फायदे हैं और प्राइविट नोकरी करने के क्या फायदे हैं और दोनों के नुकसान क्या है आप इसके बारे में क्या सोचते हैं आप हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं क्या सरकारी नोक्री अच्छा है या प्राविट नोक्री अच्छा है आप कमेंट के माध्यम से बताएं अगर आप इसी तरह की ग्यान बर्धी जनकारिया जानना चाहते हैं तो आप इस चैनल ग्यान की बाते को जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि यह ग्यान बर्धी जनकारियों का खजाना